Vijay Hazare ODD match dream eleven team, Vijay Hazare dream eleven match prediction, H I M versus T N dream eleven match prediction. तो दोस्तों विजय हजारे ट्रॉफी का एक और मुकाबला हिमाचल वर्सेस तमिलनाडु के बीच में सवाई मानसिंह स्टेडियम जयपुर के विकेट पर खेला जाएगा। और इस विकेट के बारे में बात करें दोस्तों, न्यूट्रल सा विकेट रहता है, बल्लेबाजों को अच्छा सपोर्ट है और बल्लेबाजों के साथ साथ दोस्तों थोड़ा बहुत जो एडवांटेज है वो गेंदबाजों को भी मिल जाता है। एवरेज स्कोर ओडीआई के अंदर यहाँ पर दोस्तों ढाई सौ से तीन सौ के बीच का रहा है और एवरेज विकेट देखोगे बारह से पंद्रह विकेट दोनों इनिंग में गिरते हैं। बाकी दोस्तों पिच को लेकर जो भी फ्रेश इन्फॉर्मेशन आएगी वो सबसे पहले आपके साथ शेयर की जाएगी हमारे टेलीग्राम चैनल में। और टेलीग्राम ज्वाइन करने के लिए दोस्तों दो लिंक है वो आपको वीडियो के नीचे मिल जाएंगे। तो सबसे पहले हिमाचल के बारे में बात करें दोस्तों, चार मैचेस खेले हैं, उसमें से पहला मुकाबला हारा था, लास्ट के तीन मुकाबले दोस्तों विन करके आए हैं। टीम की ओर से S Arora, P Chopra open करते नजर आ जाएंगे। अरोड़ा का प्रदर्शन देखोगे दोस्तों तो चौंतीस, उनहत्तर, उन्नीस और पाँच रहा है। पी चोपड़ा दोस्तों परफॉर्म देखा जाए तो इक्यावन, चौंसठ, निन्यानवे और अठहत्तर हर मैच में दोस्तों पी चोपड़ा ने टीम को जबरदस्त स्टार्ट दिया है। बैटिंग के अलावा पार्ट टाइम गेंदबाज है दोस्तों, काफ़ी कम बॉलिंग करवाते हैं। डी रांगी है दोस्तों, लास्ट मैच खेला था, सैंतीस रन बनाए। एन गनप्ता है दोस्तों, तीन मैचेस में इक्यासी, अट्ठावन और सोलह रन बनाकर आए हैं। अमित कुमार एक मैच में तियालीस बनाए थे, बाकी बैटिंग कुछ खास नहीं रही। आर धवन लगातार जबरदस्त परफॉर्म कर रहे हैं, उन्यासी, इक्यानवे और दोस्तों चौरासी, ये इनकी ज़बरदस्त इनिंग रही है बैटिंग में। और बॉलिंग में देखोगे दोस्तों चार विकेट, एक विकेट, तीन विकेट, हर मैच में दोस्तों इन्होंने विकेट भी निकाले हैं। तो आर धवन दोस्तों सबसे बेस्ट पिक यहाँ पे रहने वाली है। आकाश वशिष्ठ है दोस्तों, नंबर सात के आसपास बैटिंग आता है, चौबीस, तेरह, तीन और पैंतालीस इनकी बैटिंग रही है। बॉलिंग में देखा जाए दोस्तों टीम कई बार दो से पाँच ओवर करवाती है, कई बार बॉलिंग नहीं भी करवाती है, लेकिन जब जब बॉलिंग की है दो विकेट, एक विकेट, जीरो विकेट, यानी कुल मिलाकर दोस्तों ठीक ठाक प्लेयर रहेंगे। पी जायसवाल है दोस्तों, बैटिंग थोड़ी सी लेट रहती है, अड़तीस रन बनाए थे एक मैच में, लेकिन बैटिंग के अलावा आठ से दस ओवर लगभग ये बॉलिंग करेंगे। जीरो विकेट, दो विकेट, लास्ट मैच में एक विकेट निकाला। एम डागर का देखेंगे दोस्तों तो ऑर्थोडॉक्स गेंदबाज हैं, एक मैच में छः विकेट, एक मैच में दो विकेट निकाले, बाकी के दो मैच में विकेट इनको नहीं मिले। विनय गालेटिया हैं, जीरो जीरो तीन जीरो, यानी एक मैच में तीन विकेट, बाकी तीन मैच में विकेटलेस। एस शर्मा के बारे में बात करें दोस्तों, दो मैच खेले हैं, दोनों मैचेस के अंदर दस दस ओवर कंप्लीट डाले हैं और दोस्तों चार विकेट टीम को निकाल के दिए हैं। बेंच के प्लेयर को लेकर जो भी चेंज होगा अपडेट आपको टेलीग्राम में मिल जाएगी। डेथ ओवर में बात करें दोस्तों तो ऋषि धवन, पी जायसवाल और एम डागर आपको नजर आएंगे। पावर प्ले के अंदर दोस्तों गालेटिया और यहाँ से आपको संदीप शर्मा नजर आ जाएंगे। तमिलनाडु के बारे में बात करने से पहले अगर वीडियो को आपने लाइक नहीं किया है दोस्तों तो एक लाइक जरूर कर दें और चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तमिलनाडु की टीम ने आठ मैच खेले, छः मुकाबले विन किए, दो मुकाबले हारे हैं। बाबा फारजीत दोस्तों आपको ओपन करते नजर आने वाले हैं। लास्ट मैच में ज़बरदस्त बल्लेबाजी की, एक रन बनाए, एक मैच में तेरह, सिर्फ दो ही मैच खेले थे। एंड जगादीसन टीम की कैप्टनसी कर रहे हैं, चौंसठ एक सौ दो, ये दो इनकी टॉप इनिंग है। बाकी मैच में दोस्तों स्टार्ट तो लिया लेकिन अपनी पारी को बड़ी पारी में कन्वर्ट नहीं कर पाए। विजय शंकर दोस्तों बैटिंग देखोगे सुपर फ्लॉप रही है, लेकिन लास्ट मैच में विजय शंकर ने दस ओवर कंप्लीट बॉलिंग की थी, चार विकेट टीम को निकाल के दिए। इनके बाद दोस्तों बी इंद्रजीत आपको नजर आने वाले हैं, अच्छी फॉर्म में चल रहे हैं दोस्तों, अब तक तीन हाफ सेंचुरी लगा चुके हैं, दो मैच में इकतीस पैंतालीस बनाए हैं। दिनेश कार्तिक टीम की ओर से विकेट कीपिंग करते आपको नजर आ जाएंगे, बत्तीस सतासी पैंसठ चौवालीस इकतीस, यानी लगभग हर मैच में टीम के लिए इन्होंने भी अच्छे रन बनाए हैं। वाशिंगटन सुंदर दोस्तों चौंतीस इकतीस और दोस्तों लास्ट मैच में सत्तर, ये तीन इनकी बेस्ट इनिंग है। बॉलिंग में देखा जाए तीन विकेट, पाँच विकेट, दो विकेट, तीन विकेट, एक विकेट, मोस्टली मैचेस में काफ़ी अच्छे इन्होंने विकेट भी निकाल के दिए हैं। लेकिन कई बार दोस्तों आठ नौ ओवर बॉलिंग कर लेते हैं, कई बार सिर्फ पाँच ओवर डालते हैं, ये थोड़ा सा इनका कन्फ्यूजन रहता है। इनके बाद एस खान है, छियासठ बत्तीस उन्यासी, लास्ट मैच में सत्रह बनाए। आर साई किशोर है दोस्तों, आठ से दस ओवर बॉलिंग करने वाले हैं और बॉलिंग में देखोगे एक विकेट, जीरो विकेट, एक एक जीरो तीन दो, यानी दोस्तों लगभग हर मैच में एक या दो विकेट निकाले हैं। नैम सिद्धार्थ दोस्तों लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स गेंदबाज हैं, आठ से दस ओवर लगभग बॉलिंग करेंगे, चार विकेट, तीन विकेट, दो विकेट, एक विकेट, एक विकेट, मोस्टली मैचेस में टीम के लिए इन्होंने भी अच्छे विकेट निकाले हैं। इनके बाद सिलाम सरवन आपको नजर आएंगे मीडियम पेस के साथ में, आठ से दस ओवर बॉलिंग करेंगे और पिछले खेले गए तीन मैचेस के अंदर दोस्तों नौ विकेट, टोटल देखोगे दोस्तों तो चौदह विकेट अब तक निकाल चुके हैं। एस वारियर के बारे में अगर हम बात करें दोस्तों, दो विकेट, एक विकेट, दो विकेट, एक विकेट, लगभग हर मैच में एक एक विकेट की इन्होंने एवरेज से विकेट निकाले हैं। बाकी दोस्तों बेंचेस के प्लेयर को लेकर जो भी चांसेस होंगे अपडेट आपको टेलीग्राम में मिल जाएगी, तो टेलीग्राम बिल्कुल मिस मत करना दोस्तों, लिंक है वो वीडियो के नीचे आपको मिल जाएगा। अभी हम बात कर लेते हैं डेमो टीम के बारे में। उससे पहले दोस्तों अगर आपको वीडियो हमारा पसंद आ रहा है और वीडियो को आपने लाइक नहीं किया है तो भाई की मेहनत के लिए और मोटिवेशन के लिए दोस्तों एक लाइक जरूर कर देना और चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो दोस्तों विकेट कीपिंग में दिनेश कार्तिक और दोस्तों जगादीसन दोनों के दोनों दोस्तों बिल्कुल ज़बरदस्त पिक है, किसी भी प्लेयर के साथ आप जा सकते हैं, दोनों दोस्तों आपके लिए गेम चेंजर प्लेयर रहेंगे, कभी भी रन लगा सकते हैं। तो अभी के लिए मैं जगादीसन के साथ ट्राई कर रहा हूँ। दिनेश कार्तिक भी दोस्तों कोई बैड ऑप्शन नहीं है, काफ़ी मंजे हुए बल्लेबाज हैं। बैटिंग में देखा जाए दोस्तों पी चोपड़ा, बी अफारजीत को मैंने यहाँ से ट्राई किया है। नीचे के ऑप्शन से दोस्तों मैंने बी इंद्रजीत को अपनी टीम में रखा है। ये तीनों भी दोस्तों काफ़ी अच्छी फॉर्म में चल रहे हैं, तो मैं यहाँ पे कोई भी रिस्क नहीं उठा रहा। एस खान को दोस्तों आप ग्रैंड लीग में जरूर ट्राई करके चलना, ये भी दोस्तों काफ़ी अच्छे गेम चेंजर प्लेयर रहेंगे। अब दोस्तों ऑलराउंडर सेक्शन है, उसमें काफ़ी ज़्यादा रिस्क रहेगी। यहाँ से ऋषि धवन, वाशिंगटन सुंदर, आर साई किशोर और वी शंकर, चारों प्लेयर्स को दोस्तों हम बिल्कुल भी ड्रॉप नहीं कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों विजय शंकर को काफ़ी कम लोग ट्राई कर रहे हैं। लास्ट मैच में चार विकेट निकाले थे, बाकी विजय शंकर दोस्तों ज़्यादा बॉलिंग वगैरह नहीं कर रहे थे, सिर्फ लास्ट मैच में बॉलिंग की थी। तो हमें देखना होगा दोस्तों टीम तमिलनाडु की टीम कितने गेंदबाजों के साथ उतरी है, ये बॉलिंग कर सकते हैं कि नहीं कर सकते हैं।
बाकी दोस्तों शांतनु वशिष्ठ भी एक अच्छे विकेट टेकर गेंदबाज है। यहाँ से आप देखोगे दोस्तों जायसवाल भी कई बार अच्छे विकेट निकाल जाते हैं, तो इन दोनों प्लेयर्स को दोस्तों आप ग्रैंड लीग में जरूर कवर करके रखना। बॉलिंग में दोस्तों सिलाम बरसनन का दोस्तों कोई तोड़ नहीं है, ज़बरदस्त फॉर्म में है, ज़बरदस्त विकेट निकाले हैं। संदीप वारियर है दोस्तों, ग्रैंड लीग में आप जरूर मौका दे के चल सकते हैं। इनके बाद दोस्तों नीचे के ऑप्शन में देखा जाए तो एम सिद्धार्थ अगर खेलें तो ग्रैंड लीग में ट्राई जरूर करना। यहाँ से मैं गलेटिया के साथ में ट्राई कर रहा हूँ और दोस्तों यहाँ से मैंने एस शर्मा के साथ ट्राई किया है। बाकी कोई खासा दोस्तों हमारे पास ऑप्शन नहीं रहेगा। तो दोस्तों अभी के लिए दोस्तों ये हमारी टीम रहेगी, ये सिर्फ एक डेमो टीम है, क्योंकि दोस्तों फाइनल जो टीम रहेगी वो पूरी तरह से टॉस पे डिपेंड रहेगी। टॉस के बाद जो भी चांसेस होंगे दोस्तों वो अपडेट आपको साथ के साथ टेलीग्राम में मिल जाएगी और टेलीग्राम ज्वाइन करने के दो लिंक है वो आपको वीडियो के नीचे मिल जाएंगे। तो दोस्तों कैप्टन वाइस कैप्टन के बारे में बात करें तो कैप्टन मैंने अभी के लिए ऋषि धवन को यहाँ से बनाया है, जो कि मेरे अकॉर्डिंग बिल्कुल बेस्ट ऑप्शन रहेगा। और वाइस कैप्टन दोस्तों अभी के लिए मैं सिर्फ जगादीशन को फॉर्मेलिटी के तौर पर ही बना रहा हूँ। देखेंगे दोस्तों पहले टीम बैटिंग कर रही है कि बॉलिंग कर रही है, उसके बाद डिसाइड करेंगे, क्योंकि वाशिंगटन सुंदर भी दोस्तों ज़बरदस्त फॉर्म में चल रहे हैं, तो वाशिंगटन सुंदर को भी मैं अपनी टीम का कैप्टन वाइस कैप्टन बना सकता हूं अगर दोस्तों पहले वाशिंगटन सुंदर की टीम है वो बैटिंग करने आए। तो ये कुछ चेंजेस होंगे कैप्टन वाइस कैप्टन को लेकर। और ग्रैंड लीग में दोस्तों आपको बता देता हूँ, यहाँ से सिला बर्सनन आपके लिए बिल्कुल ज़बरदस्त ऑप्शन रहने वाला है। आर साई किशोर को बना सकते हैं। यहाँ से दोस्तों इंद्रजीत हो गए, बी एफ आर जीत हो गए, सभी के सभी दोस्तों पी चोपड़ा हो गए, ऐसे बल्लेबाज हैं जो सेट हो गए तो बड़े रन के लिए जाएंगे, तो इनको आप रोटेट करके अपनी ग्रैंड लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई कर सकते हैं। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना। Thank you friends, all the best.